Jai Radha Madhava Kunja Bihari,
यह प्रवचन श्री चैतन्य चरितामृत आदि लीला के अध्याय 7 पर श्री श्री राधिका रमन मंदिर नई दिल्ली में श्री gopal krishna goswami maharaj द्वारा दिया गया।
Jai Radha Madhava Kunja Bihari, Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. आज हम चैतन्य चरितामृता की चर्चा करेंगे। चैतन्य चरितामृता में Chaitanya Mahaprabhu ji के जीवन की कथा है, उनके लीलाओं और शिक्षा का वर्णन, और चैतन्य चरितामृत में अनेक गीता और भागवतम के श्लोकों की भी रचना की गई है। वैसे Chaitanya Mahaprabhu ji के विषय में तीन प्रसिद्ध ग्रंथ हैं जिनके द्वारा आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हो। एक है चैतन्य चरितामृत, जिसकी रचना कृष्णदास कविराज जी ने की। दूसरा है चैतन्य भागवत, जिसकी रचना वृंदावन दास ठाकुर ने की। एक और है चैतन्य मंगल, जिसकी रचना लोचन दास ठाकुर ने की है। पर प्रभुपाद जी ने चैतन्य चरितामृत का अनुवाद किया क्योंकि इसमें लीलाएं तो थोड़ी कम है, चैतन्य भागवत में ज़्यादा लीलाओं का वर्णन है और इसमें फिलॉसफी है काफ़ी गहरी, इसलिए प्रभुपाद जी ने सबसे पहले चैतन्य चरितामृत का अनुवाद किया। वैसे प्रभुपाद जी कहते थे गीता का संदेश है कि तुलना की जाती है हाई स्कूल के साथ, भागवतम के संदेश की तुलना की जाती है कॉलेज एजुकेशन के साथ, और चैतन्य चरितामृत की तुलना की जाती है किसके साथ? Post graduate. तो हम अक्सर मंदिरों में हफ्ते में एक बार चैतन्य चरितामृत भी पढ़ते हैं, पर वैसे आप घर में भी पढ़ सकते हो। तो आज मैंने आदि लीला के सातवें अध्याय, जहाँ की सातवें अध्याय में भगवान की उस लीला का वर्णन है जबकि वो वाराणसी गए थे मायावादियों को प्रचार करने के लिए। तो वहाँ का एक श्लोक चुना है आज की चर्चा के लिए। ये श्लोक बोर्ड में भी लिखा हुआ है, 60वां श्लोक है। वैश्य करीला कीचु ऐश्वर्य प्रकाश तेज माया कोटि स्वीय भाषा। ओम ज्ञान तिमिरन्धस्य ज्ञानंजना शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देहं श्री गुरौ श्री युतापदकमलं श्री गुरुन् वैष्णवं च श्री रूपं सग्राजतं सागना रघुनाथन्वितं तं सजीवं सद्वैतं सवधूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पदान सहगना सहिता श्री विशाखान्वितं च। हे कृष्णा करुणा सिंधो दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी प्रणमामि हरे। वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। जमीन पर बैठने के बाद श्री Chaitanya Mahaprabhu ने करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाशमय तेज प्रकट करके अपनी योग शक्ति का प्रदर्शन किया। तो परम भगवान जब प्रकट होते हैं तो अपनी दिव्य लीला भी प्रकट करते हैं। और Chaitanya Mahaprabhu ji कौन है? स्वयं भगवान है। कई बार लोग पूछते हैं कि इसका क्या प्रमाण है कि वो परम भगवान है। प्रमाण है शास्त्रों का ज्ञान। भागवतम में स्पष्ट रूप से स्थापित किया गया है कि भगवान प्रकट होंगे किस रूप में, उनके दिव्य लक्षणों का वर्णन है। और ये भी कहा गया है प्रहलाद महाराज जी के द्वारा सातवें स्कंद में कि भगवान प्रकट होंगे गुप्त छना अवतार, छुपे अवतार, गुप्त रूप में। वो स्वयं केवल यही कहेंगे कि वो भक्त हैं, पर वो हैं स्वयं भगवान। और उन्होंने अपनी दिव्य लीला भी प्रकट की है। जैसे यहाँ आप क्या पढ़ रहे हो कि उन्होंने करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाशमान तेज प्रकट किया। करोड़ों सूर्यों के समान, एक दो के समान नहीं। तो क्यों प्रकट किया, वो है आज का विषय। कि Chaitanya Mahaprabhu ji ने करोड़ों सूर्यों का प्रकाश क्यों प्रकट किया और कहाँ प्रकट किया। Chaitanya Mahaprabhu ji अवतारित हुए किस लिए? किसका उद्धार करने के लिए? Chaitanya Mahaprabhu ji अवतारित हुए किस लिए? पतितों का उद्धार करने के लिए। और कलयुग और भागवतम में कलयुग के प्रजा के लक्षणों का वर्णन है, किस प्रकार लोग दुर्भाग्यशाली हैं, आध्यात्मिक में रुचि नहीं लेते। तो Chaitanya Mahaprabhu ji ने शुरू से ही सबको जोड़ा था ये हरि नाम के साथ। और एक समय Chaitanya Mahaprabhu ji एकांत में बैठे थे और गोपी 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 का उच्चारण कर रहे थे। तो एक संस्कृत का विद्वान वहाँ था जिसने कहा, गोपी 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 क्यों कहते हो, हरे कृष्ण मंत्र बोलो। <laughs> तो Chaitanya Mahaprabhu ji स्वयं भगवान हैं। श्री कृष्ण चैतन्य राधा कृष्ण नहे आन्या। वो समझ नहीं पाया कि इस भाव से Chaitanya Mahaprabhu ji गोपी गोपी का उच्चारण कर रहे थे। वैसे तो Chaitanya Mahaprabhu ji ने कहा है कि जो गोपियों की जो सेवा थी इसकी तुलना कोई नहीं कर सकता। गोपियों के मन में सदा एक ही भाव था, भगवान की प्रशंसा, और उसको पूरा करने के लिए किसी प्रकार का कष्ट भी सहने को तैयार थे। जैसे आप वो कथा सुनते हो कि एक समय भगवान को सिर दर्द हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि मुझे उद्धव से कि मुझे अपने किसी भक्त की चरणों की धूल ला के दो। जैसे आपको सिर दर्द होती है तो आप टाइगर बाम या कुछ लगाते हो। <laughs> तो भगवान ने कहा ये सिर दर्द दूर करने के लिए किसी भक्त के चरणों की धूल ला के दो।
तो उद्धव जी गए ब्राह्मणों के पास, योगियों के पास, सब ने इनकार कर दिया, ज्ञानियों के पास, क्योंकि कहा जाता है कि आपके चरणों की धूल अगर भगवान को छू दे तो आपके सारे यज्ञ या तपस्या का परिणाम नष्ट हो जाता है। पर जब वो गोपियों के पास गए तो गोपियों ने बड़े उत्साह से दिया। उनके हृदय में ये चिंता नहीं थी कि उनका क्या होगा। उनके हृदय में एक ही भाव था, कृष्ण भगवान की सेवा। तो ये संस्कृत का विद्वान समझ नहीं पाया और महाप्रभु जी की निंदा करने लगा। तो और फिर ऐसी स्थिति आ गई कि वो संस्कृत का विद्यार्थी अपने साथियों के साथ महाप्रभु या निमाई पंडित से लड़ने के लिए आए, लड़ने के लिए लाठियां लेकर। तो महाप्रभु जी ने कहा कि मैं तो प्रकट हुआ हूँ पतितों का उद्धार करने के लिए। फिर उन्होंने 24 साल की आयु की समाप्ति पर संन्यास आश्रम ग्रहण किया, क्योंकि भारत में संन्यास आश्रम में मायावादी सन्यासी भी हों उनको भी आदर दिया जाता है। और महाप्रभु जी तो प्रकट हुए थे हर प्रकार की प्रजा का सुधार करने के लिए। तो महाप्रभु जी संन्यास लेकर वाराणसी से गुजरते हुए वृंदावन गए थे। और प्राचीन काल में आज भी शायद मायावादियों का वाराणसी जो था, एक प्रकार से कह सकते हो अड्डा कहते थे, <laughs> अड्डा वहाँ का मायावादियों का स्थान था वाराणसी। और एक बड़े महान गुरु थे मायावादियों के, जिनका नाम था प्रकाशानंद सरस्वती। प्रकाशानंद सरस्वती संस्कृत के तो बड़े विद्वान थे, पर वो थे मायावादी। मायावादी किसे कहते हैं? कई बार हम पूछते हैं मायावादी किसे कहते हैं, तो वो कहते हैं जो माया में हो। तो एक रूप से फिर हम सभी मायावादी हैं। <laughs> पर शास्त्र में मायावादी शब्द उनके लिए उपयोग किया जाता है जो भगवान के दिव्य रूप को स्वीकार नहीं करते, जो जब भगवान के विग्रह को देखते हैं, आपके मंदिरों में आते हैं और राधा कृष्ण या राधिका रमन जी का विग्रह देखते हैं तो क्या कहते हैं? देखो ये मूर्ख वैष्णव को, ये सोचते हैं इसमें भगवान है, ये तो पत्थर की मूर्ति है। फिर जब इन मायावादियों को भगवान के दिव्य कार्यकलापों के विषय में सुनाओ, तो कहते हैं देखो ये तो किसकी कल्पना है। वो ये स्वीकार नहीं करते। जैसे भगवान ने कहा गीता में क्या, जन्म कर्म चामे दिव्यम, मेरा प्रकट होना अप्रकट होना दोनों ही बिल्कुल दिव्यम है। जब उन्हें ये सुनाते हो भगवान की दिव्य लीलाएं, किस प्रकार भगवान प्रकट हुए थे अपने दिव्य रूप में, फिर माता पिता के कहने पर तुरंत ही उन्होंने एक साधारण बच्चे का रूप ग्रहण कर लिया, तो ये इसे विश्वास नहीं करते। और उनका ये विचार है कि भगवान का स्वरूप नहीं और भगवान जो है वो निराकार है। तो Chaitanya Mahaprabhu ji ने हमें कहा है कि मायावादियों की संगत से बचना, क्योंकि एक रूप से उनका जो विचार है भगवान के विषय में एक अपराध है। तो और ये मायावादी जो हैं अक्सर क्या करते हैं, शास्त्र ही पढ़ते रहते हैं, प्रचार में कुछ रुचि नहीं, ना ही हरिनाम में अधिक रुचि। तो Chaitanya Mahaprabhu ji छोटी सी आयु में ही संस्कृत के सबसे प्रसिद्ध पंडित बन गए थे भारत। 11 साल की आयु में उन्होंने लगभग जितने पंडित थे सबको डिबेट में हरा दिया था। आज से 500 साल पूर्व बंगाल जो था भारत का, विश्व का सबसे धनी राज्य माना जाता था, और बंगाल में सबसे प्रसिद्ध स्थान था नवद्वीप, जहाँ की उस समय इन जो भारत के जितने बड़े इंटेलेक्चुअल या संस्कृत के विद्वान थे, ये उनका निवास का स्थान था। तो छोटी सी आयु में ही निमाई ने संस्कृत का पाठशाला भी खोल दिया था और जितने विद्वान थे सबको हरा दिया था। एक भारत में उस समय एक संस्कृत के विद्वान थे जिनका नाम था केशव कश्मीरी। केशव कश्मीरी ने सुना कि नवद्वीप में एक छोटा लड़का है निमाई पंडित जिसे कहते हैं, जो कि माना उस समय नवद्वीप का संस्कृत का विद्वान, सबसे प्रसिद्ध विद्वान माना जाता है। तो उन्होंने सूचना भेजी नवद्वीप में कि मैं आना चाहता हूँ आपके शहर में आपके पंडितों के प्रतिनिधियों से आध्यात्मिक संस्कृत भाषा का डिबेट करने के लिए। तो जब ये सूचना पहुंची नवद्वीप में, पंडितों ने एक सभा बुलाई जिसमें सबने इनकार कर दिया केशव कश्मीरी के साथ डिबेट करने के लिए। क्यों इनकार किया? क्योंकि सबको पता था बिना शंका के कि वो हरा देगा उन्हें, वो बड़े माने हुए पंडित थे। तो उन्होंने ये सोचा कि हम अपने शहर के सबसे छोटे पंडित निमाई को आगे रख देते हैं। अगर किसी कारण निमाई को हरा दिया केशव कश्मीरी ने, तो हम कह सकते हैं उसे तो हमारे शहर के बच्चे को हराया, हमने थोड़ी। और अगर किसी कारण निमाई ने हरा दिया उन्हें, तो हम कह सकते हैं कि अगर हमारे शहर का बच्चा उसे हरा सकता है, हमारी तो बात ही छोड़ो। तो निमाई पंडित ने केशव कश्मीरी को भी हरा दिया था। कि निमाई पंडित गंगा के तट पर अपने विद्यार्थियों को शिक्षा दे रहे थे। जब केशव कश्मीरी वहाँ पहुँचे बैंड बाजा और झंडों के साथ, केशव कश्मीरी के पास ज्ञान जरूर था पर भक्ति नहीं थी। और केशव कश्मीरी जब मिले निमाई को, तो निमाई ने तो उन्हें आदर दिया बड़ा। mahaprabhu जी का सिद्धांत क्या था? त्रिनादपि सुनीचेन तरोरपि अमानिना मना दीना कितना दी सलाहनी। और mahaprabhu जी ने अपने आचरण में भी इस भाव को प्रकट किया। जैसे कि जब केशव कश्मीरी मिला निमाई पंडित से, तो उन्होंने तो कहा कि आप की बड़ी प्रशंसा सुनी है, आप हमें कुछ श्लोकों की रचना करके बताओ, सुनाओ। निमाई ने कहा कि आपकी तुलना में मैं तो तुच्छ हूँ, आप पहले सुनाइए। तो उन्होंने सुनाए 100 श्लोकों की रचना की 1 घंटे के अंदर, गंगा की प्रशंसा करते हुए। और ये करने के पश्चात उन्होंने पूछा, फिर तुम्हें कैसे लगा? निमाई ने कहा बहुत अच्छा, पर इन इन श्लोकों में ये ये त्रुटियां थी। और जब केशव कश्मीरी ने देखा कि एक बार सुनने से ही इन्होंने सब कुछ कंठस्थ कर लिया है, तो वो आश्चर्य हो गए। और जब वो निमाई के प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाए, निमाई के जो विद्यार्थी थे उनकी हंसी उड़ाने लगे, क्योंकि सबने देख लिया कि निमाई का ज्ञान उनसे तेज है ज़्यादा। पर निमाई ने रोक दिया। निमाई ने अपने अतिथि को पूरा आदर दिया। इसे हम सीख सकते हैं। निमाई ने पूरा आदर दिया, निमाई ने रोक दिया। निमाई ने कहा आज हमारे अतिथि जी थके हुए हैं, कल उतर देंगे। तो इसी प्रकार गीता में भी भगवान जीव की तपस्या के विषय में कहते हैं, सत्य का उच्चारण करो और कभी किसका अपमान मत करो, पर सत्य का उच्चारण करो। तो पूरे बाहर उस दिन रात को फिर केशव कश्मीरी को सरस्वती देवी से प्रार्थना की थी, कहा कि हमेशा मेरे माध्यम से आपने मेरी वाणी के द्वारा मुझे बुद्धि दी है बोलने के लिए, पर आज आपने बुद्धि नहीं दी। तो देवी जी ने कहा कि ये जो लड़का है ये स्वयं भगवान है और यहाँ मैं सहयोग नहीं दे सकती। फिर केशव कश्मीरी क्या अगले दिन महाप्रभु जी के शरणागत हो गए। तो Chaitanya Mahaprabhu जी बड़े विद्वान थे शुरू से ही, और पूरे भारत में लोगों को पता था। तो जब Chaitanya Mahaprabhu जी वाराणसी से गुजर कर गए तो वहाँ के पंडितों ने कहा ये कैसा सन्यासी है, बैठकर वेदांत सूत्र नहीं पढ़ता, दिन रात क्या करता है, हरि नाम संकीर्तन। एक और बड़े प्रसिद्ध मायावादी सन्यासी थे जिनका नाम था सार्वभौमा भट्टाचार्य, जिन्हें बृहस्पति का अवतार माना जाता है। तो Chaitanya Mahaprabhu जी एक समय संन्यास लेकर जब पहली बार जगन्नाथ जी का दर्शन लेने जा रहे पहुंचे वहाँ, तो जगन्नाथ जी को देखते ही जगह जगह कहते ही वो क्या बेहोश हो गए जगन्नाथ जी के सामने। तो उस समय पुजारी ने द्वार बंद करना था भगवान को भोग लगाने के लिए, सामने महाप्रभु जी बेहोश पड़े थे। तो पुजारी को पता नहीं था क्या करे। तो फिर वहाँ सार्वभौम भट्टाचार्य के एक बड़े प्रसिद्ध मायावादी भक्त भी थे, उनके कहने पर उन्हें उठा कर ले गए। कहाँ? उनके घर। थोड़ी देर बाद नित्यानंदा जी और दूसरे साथी आए। उन्होंने पूछा कहाँ है Chaitanya Mahaprabhu जी, कहाँ है निमाई पंडित? तो वहाँ उन्होंने जब वो जगन्नाथपुरी मंदिर पहुँचे तो उन्होंने सुना कि लोग चर्चा कर रहे थे कि यहाँ एक बड़ा खूबसूरत सन्यासी आया था जो बेहोश हो गया जगन्नाथ जी को देखते ही, जिसे उठा कर ले गए हैं। कहाँ ले गए हैं? सार्वभौम भट्टाचार्य के घर। तो नित्यानंद जी समझ गए, पहचान गए क्या कि ये सन्यासी कौन थे, स्वयं भगवान Chaitanya Mahaprabhu. और उन्हें उपाय पता था किस प्रकार महाप्रभु जी को होश में लाया जाए। सार्वभौम भट्टाचार्य को पता नहीं था।
तो उन्होंने जाकर क्या किया, हरि नाम का कीर्तन। तो सार्वभौमाचार्य इस घटना को देखकर आश्चर्य हो गए और सार्वभौमाचार्य भी बड़े मायावादी थे। उन्होंने कहा कि Chaitanya Mahaprabhu इतने सुंदर सन्यासी हैं, वो ये नहीं स्वीकार कर रहे थे कि स्वयं भगवान है। उन्होंने कहा ये प्रसिद्ध सन्यासी हो सकता है पर भगवान नहीं। लंबे गोल्डन कॉम्प्लेक्शन, लंबे हाथ, बड़े खूबसूरत थे। भगवान के 6 गुण हैं, उनमें से एक है सबसे खूबसूरत। तो ये गुण महाप्रभु जी ने भी प्रकट किया था। तो सार्वभौमाचार्य ने सोचा कि महाप्रभु जी की सुरक्षा के लिए मुझे उन्हें वेदांत सूत्र का उपदेश देने दो। उस 7 दिन 7 रात उन्होंने क्या किया, उन्हें वेदांत सूत्र का उपदेश दिया। फिर महाप्रभु ने एक शब्द भी नहीं कहा, कुछ भी नहीं कहा, सिर्फ सुनते गए सुनते गए। फिर एक हफ्ते के बाद सार्वभौमाचार्य ने पूछा, अरे भाई आपको कुछ समझ भी आ रहा है? कई बार आप प्रश्न नहीं पूछो तो दो कारण हो सकते हैं, एक व्यक्ति शर्मा रहा है, दूसरा उसे समझ ही नहीं आया, या तीसरा है वो स्वीकार करता है सब कुछ। तो सार्वभौमाचार्य ने पूछा, आपको कुछ समझ आ रहा है कि मैं क्या कह रहा हूँ? 7 दिन 7 रात सुनते आए हो, कुछ बोला ही नहीं। आप कहोगे 7 दिन 7 रात कैसे सुन लिया लगातार? परीक्षित महाराज को जब भागवत का उपदेश दिया जा रहा था शुकदेव गोस्वामी के दीजी के द्वारा, वो भी दिन रात सुन रहे थे। वो इतना अमृत अनुभव कर रहे थे कि इसके कारण ना उन्हें प्यास लगी ना भूख लगी। तो फिर सार्वभौमाचार्य को Chaitanya Mahaprabhu जी ने कहा कि इस वेदांत सूत्र ग्रंथ का जो उपदेश है, संदेश है, बिल्कुल clear, as brilliant as the sun, पर आपने अपने भावों से इसे, अपने भावों को जोड़कर, जैसे बादल सूर्य को ढकता है, जो असली संदेश है ढक गया है। फिर दोनों का वार्तालाप आगे चला। एक आत्मा नाम श्लोक है भागवतम का, जिसकी Chaitanya Mahaprabhu जी ने रचना की 64 अलग तरीकों से, जिसके द्वारा ये समझ गए क्या ये स्वयं भगवान है। फिर Chaitanya Mahaprabhu ने क्या किया, एक और दिव्य लीला प्रकट की, अपना दिव्य सद्भुज का रूप प्रकट किया। सद्भुज का रूप वो है 6 हाथों के साथ। तो या तो आप आज के श्लोक में पढ़ रहे हो कि किस प्रकार Chaitanya Mahaprabhu जी ने करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाश प्रकट किया, पर महाप्रभु जी तो स्वयं भगवान हैं, शुरू से ही वो दिव्य लीला प्रकट करते आ रहे थे। तो फिर सार्वभौमाचार्य भी बड़े ऊंचे कोटि के वैष्णव भक्त बने। तो ये बनारस में जो मायावादी सन्यासी थे वो दिन रात Chaitanya Mahaprabhu ji की आलोचना करते थे। क्या सन्यासी है, पंडित है, नाचता है गाता है पागलों जैसे। जैसे हम लोग जब हरि नाम संकीर्तन में जाते हैं कई बार, तो कई लोग तो साथ देते हैं, स्वीकार करते हैं, ये तो भगवान का गुणगान है, इसको सुनने में लाभ ही लाभ है। कई क्या कहते हैं, देखो ये पागल लोग नाचते हैं गा रहे हैं, हमारे धर्म की बेइज्जती कर रहे हैं, ये नाच। आप बॉल क्लबों में नाचते हो, नाच सकते हो, और भगवान का नाम लेकर नाचना पाप बन जाता है। तो ये जो प्रकाशानंद सरस्वती उनके जो भक्त थे, उन्हें ये देखकर वो आश्चर्य हो गए थे कि सन्यासी है, वेदांत सूत्र पढ़ने के बजाय नाचता है गाता है पागलों जैसे। और वाराणसी में जब Chaitanya Mahaprabhu जी आए, एक भक्त के घर में रहे जिनका नाम था चंद्रशेखर आचार्य। चंद्रशेखर आचार्य उस समय की दृष्टि से शूद्र या नीची जाति के माने जाते थे। आजकल रोज अखबारों में आप पढ़ते हो ऊंची जाति नीची जाति, है ना। एक जमाना था कि ऊंची जाति कहलाने से ज़्यादा सुविधा थी। आज के ज़माने में आप बोलो नीची जाति के तो ज़्यादा सुविधा। पर Chaitanya Mahaprabhu ने कभी भेदभाव नहीं किया, कौन ऊंची जाति का है कौन नीची जाति का है। ये प्रचार आप भक्तों को करना चाहिए आज के वातावरण में। जैसे आजकल लोग पूछते हैं क्या नाम है आपका, शायद थोड़े समय बाद पूछेंगे तुम कौन सी जाति के हो पहले, फिर बाद में। <laughs> तो Chaitanya Mahaprabhu जी चंद्रशेखर आचार्य के घर में निवास कर रहे थे, हालांकि वो नीची जाति के थे। महाप्रभु ने कभी भेदभाव नहीं किया, कौन ऊंची जाति का है कौन नीची जाति का है, कौन मुसलमान है कौन हिंदू है, कभी नहीं। जिसने हरि नाम को स्वीकार किया उसी को भक्त बनाया। एक समय एक भक्त है सुबुद्धि रॉय करके, 500 साल पूर्व। तो सुबुद्धि रॉय पहले थे बहुत बड़े जमींदार। उनका एक नौकर था जिसका नाम था हुसैन शाह। एक दिन नौकर ने कुआं खोदते हुए कुछ गलती की, तो सुबुद्धि रॉय ने प्रेम से पर गुस्से में कुछ मारा उन्हें, जिसके कारण एक निशाना रह गया उनकी पीठ में। तो फिर थोड़ी देर बाद चापलूसी करके हुसैन शाह बन गया बड़ा जमींदार, सुबुद्धि रॉय बन गए गरीब। तो एक दिन हुसैन शाह, बाद में वो बन गए नवाब। एक दिन नवाब हुसैन शाह की पत्नी ने देखा कि उनके पति के पीठ में एक निशाना है। तो उन्होंने पूछा, है ये निशाना कहाँ से आया? तो उन्होंने पूरी कथा सुनाई, किस प्रकार बचपन में उन्होंने गलती की थी और जिसका ये परिणाम हुआ कि सुबुद्धि रॉय ने उन्हें मारा था हल्का सा। तो पत्नी ने कहा, अब तो तुम राजा बन गए हो, खत्म कर दो इसे सुबुद्धि रॉय, तुम्हें कौन रोक सकता है। तो हुसैन शाह ने कहा, ये तो शोभा नहीं देगा, उसने मुझे पुत्र के समान पाला था और अगर डांटा भी तो मेरे सुधार के लिए डांटा, मैं उसे खत्म नहीं कर सकता। तो पत्नी ने कहा, कम से कम उसे मुसलमान तो बना दो। <laughs> उसने कहा ये करो, ये संभव है। उन दिनों में क्या था रिवाज, अगर आपने किसी मुसलमान के घर में खा लिया या उनके यहाँ नौकरी स्वीकार कर ली या उनकी बाल्टी से एक बूंद पानी भी आप पर गिर गया तो ख़त्म, आप बन गए मुसलमान। तो हुसैन शाह ने बाल्टी से थोड़ा पानी फेंका सुबुद्धि रॉय पर, जिसके कारण समाज में सबने कहा अब तो मुसलमान बन गए, हमारे घर में नहीं रह सकते। घर वालों ने भी बाहर कर दिया। तो एक रूप से तो सुबुद्धि रॉय ये देखकर खुश हो गए थे। उन्होंने कहा चलो अभी भगवान के शरणागत होंगे हम। तो उन्होंने बनारस के कई पंडितों को पूछा कि अभी मुझे इस स्थिति में क्या करना चाहिए। तो कईयों ने तो कहा उबलते हुए घी को पीकर आत्महत्या कर लो, उबलते हुए घी को पीकर। फिर ये सुबुद्धि रॉय आए mahaprabhu जी के पास वाराणसी में। जब mahaprabhu जी वाराणसी में आए थे तो फिर उन्होंने उनसे पूछा क्या करना चाहिए इस स्थिति में। तो mahaprabhu ने कहा ब्रज में जाओ और हरि नाम का उच्चारण करो। फिर वो ब्रज में आए और वहाँ हरि नाम का उच्चारण कर रहे थे। और ब्रज में आकर उनका छोटा सा धंधा था वो, जिसमें वो सूखी लकड़ी लाते थे मथुरा से, और महीने में 2 पैसा कमाते थे। आप लोग तो शायद एक सेकेंड में 2000 कमाते होंगे, पर वो दो पैसा कमाते थे महीने में। 2 पैसे में से 1 पैसा वो खर्चते थे जो विधवा औरतें आती थी उड़ीसा बंगाल की वृंदावन में, उनकी सेवा में, और वैष्णव की बहुत सेवा करते थे।
तो ये उदाहरण मैंने केवल आपको दिया ये बताने के लिए कि Chaitanya Mahaprabhu ने किस प्रकार समाज का सुधार किया। जो छूत छात, ऊंची जाति नीची जाति, ये सब जो उस समय रिवाज था हिंदुओं में, mahaprabhu ने इसका विरोध किया और लोगों को भक्ति के आधार पर उनको सुधारा। तो इसी प्रकार ये रह रहे थे चंद्रशेखर आचार्य के घर में, जो कि थे नीची जाति। तो हालांकि वो नीची जाति के थे, उस समाज में इतना छूत छात था, ऊंचा नीचा, mahaprabhu ने इसकी परवाह नहीं की। और एक और भक्त था उस समय जिसका नाम था तपन मिश्रा। तो तपन मिश्रा जो थे वो भी उच्च कोटि के वैष्णव थे। और Chaitanya Mahaprabhu जब तपन मिश्रा और चंद्रशेखर आचार्य mahaprabhu जी की निंदा सुनते थे तो उन्हें ये अच्छा नहीं लगता था। तो mahaprabhu शास्त्र में कहा गया है कि हमें वैष्णव अपराध से बचना चाहिए, वैष्णव निंदा से बचना चाहिए। सब शास्त्रों के अनुसार अगर आप वैष्णव निंदा सुन रहे हो तो तीन उपाय हैं। पहला उपाय तो है आप हरा दो उसे डिबेट करके, कोई कुछ कह रहा है कुछ, आप डिबेट करके उसे हरा दो, है ना, ये है सबसे बेहतर। और अगर आप हरा नहीं सकते तो क्या करो, स्थान छोड़कर चले जाओ किधर और। वो भी नहीं कर सकते तो एक तीसरा उपाय है, शायद इतनी बड़ी सभा में उसकी चर्चा नहीं करनी चाहिए। क्या है वो तीसरा उपाय? हाँ, अच्छा, हाथ में हाथ है, वो मत करना आप, वो स्थान छोड़ के चले जाओ, नहीं तो हमें मुसीबत में डालोगे। तो तीसरा उपाय है, अगर आप हरा भी नहीं सकते, छोड़ के भी नहीं जाना चाहते, मतलब ये है कि सुनने की बजाय आत्महत्या करना ज़्यादा बेहतर है। अर्थ उसका ये है, ये नहीं कि आप आत्महत्या करो। तो तपन मिश्र के ये चंद्रशेखर, इन्हें बड़ा दुख हो रहा था। ये सन्यासियों द्वारा mahaprabhu जी की निंदा सुनते थे। उन्हें पता था कि Chaitanya Mahaprabhu जी स्वयं भगवान हैं, उनके मन में कोई शंका नहीं थी। तो वो आए mahaprabhu जी के पास कहने के लिए कि ये मायावादी सन्यासी दिन रात आपकी निंदा कर रहे हैं। निंदा इस दृष्टि से, वो कहते थे ये संस्कृत के इतने बड़े विद्वान हैं, क्या पागल जैसे नाचते हैं गाते हैं, हमारे साथ बैठकर वेदांता पढ़ो, ये है जीवन का असली लक्ष्य। तो mahaprabhu जी को उन्होंने कहा आप चलिए उन सन्यासियों की सभा में उन्हें मिलने के लिए। तो आज के ज़माने में कई व्यक्ति ये दावा करते हैं भगवान के अवतार हैं, है ना? तो आपको उनकी परीक्षा लेनी चाहिए। आप कहो हम मानते हैं भगवान के अवतार हो, तो चलो आप कोई दिव्य लीला तो प्रकट करके बताओ, या कृष्ण लीला की नकल करो, या Chaitanya Mahaprabhu ji की लीला की नकल करो, पर कुछ तो करके दिखाओ, कुछ तो चमत्कार दिखाओ, है ना? आज के ज़माने में कोई चमत्कार करके प्रभुपाद जी कहते थे एक रसगुल्ला पैदा कर दे तो हम उसका अवतार मान लेते हैं। पर अवतार उसे मानो जिनका शास्त्र में प्रमाण हो और जो कि दिव्य लीला भी प्रकट कर पाए। तो Chaitanya Mahaprabhu ji ने दिव्य लीला या प्रकट की, उन्होंने करोड़ों सूर्य के समान प्रकाशमान तेज प्रकट किया, अपनी योग शक्ति का प्रदर्शन किया। और mahaprabhu ने इन सन्यासियों को प्रणाम किया। स्वयं भगवान थे तो mahaprabhu ने उनको प्रणाम किया पहले। तो इसे क्या स्थापित किया? त्रिनादपि सुनीचेना। mahaprabhu जी ने कहा है कि अगर आप सदा निरंतर भगवान के नामों का उच्चारण करना चाहते हो तो इस श्लोक के संदेश का पालन आवश्यक है। त्रिनादपि सुनीचेना। आप लोग ने ये श्लोक हजारों बार सुना होगा, पहली बार तो आपको नहीं सुना रहे, पर अगर आप शास्त्रों को पढ़ो और प्रभुपाद जी के तात्पर्य को पढ़ो तो आप देखोगे लगभग हर तीसरे चौथे तात्पर्य में इस श्लोक के भाव का वर्णन है। क्यों? क्योंकि बार बार सुनने से हमारे मन में शायद ये बैठे हमारे हृदय में। तो Chaitanya Mahaprabhu ने क्या कहा? त्रिनादपि सुनीचेना, अपने आप को घास से भी ज़्यादा पति, घास के सिर पर सब चलते हैं तो वो कभी आपका अपमान नहीं करता। पेड़ से भी ज़्यादा सहनशील, अमानी ना मना देना, दूसरों को आदर दो बिना किसी आदर की उम्मीद किए हुए। अमानी ना मना देना, व्यक्ति को सदा दूसरों को आदर देना चाहिए बिना ये उम्मीद रखे हुए कि मुझे भी इसके बदले में आदर प्राप्त होना चाहिए। तो mahaprabhu ने इन सन्यासी को प्रणाम किया और फिर बैठे कहाँ? गंदे स्थान में, जहाँ की लोग अपने पैरों को धोते हैं, हाँ, उस स्थान में जाके बैठे। तो जब इन मायावादी सन्यासियों ने देखा करोड़ों सूर्य का प्रकाश mahaprabhu जी के चेहरे से निकल रहा है, तो वो देखकर आश्चर्य हो गए। और ये जो सन्यासी ऊंचे मंच पर बैठे थे सब उठे वहां से, और उनके जो गुरु थे प्रकाशानंद सरस्वती, वो उठकर आए और Chaitanya Mahaprabhu ji को कहने लगे, आप इतने बड़े विद्वान हो, यह आपको शोभा नहीं देता कि आप इस गंदे स्थान में बैठो, आपको जो हो हमारे साथ आना चाहिए और कहाँ मंच पर बैठना चाहिए। वे Chaitanya Mahaprabhu जी की संगत से ये सारे जो मायावादी सन्यासी थे ये प्रभावित हुए mahaprabhu जी के संदेश के प्रति। और फिर प्रकाशानंद सरस्वती और उनके 10,000 शिष्य क्या वैष्णवा भक्त बन गए। पहले तो प्रकाशानंद सरस्वती और mahaprabhu जी की काफ़ी गहरी चर्चा हुई, जिसके पश्चात प्रकाशानंद सरस्वती समझ गए कि ये सन्यासी स्वयं नारायण का रूप है। जब उन्होंने देखा करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाशन हो रहा है, रोशनी, वो समझ पाए ये सन्यासी जो स्वयं भगवान है। और फिर उन्होंने पूछा कि आपने ये नीची जाति का आचरण क्यों स्वीकार किया? तो mahaprabhu ने कहा, मेरे गुरु ने, mahaprabhu जी ने मेरे गुरु स्वीकार किया। कृष्ण भगवान में जब पृथ्वी पर थे उन्होंने गुरु स्वीकार किया। कौन था उनका गुरु? Chaitanya Mahaprabhu जी के गुरु कौन थे? ईश्वरपुरी। तो इन सन्यासी ने पूछा, आप इतने बड़े संस्कृत के विद्वान हो, पर आपको वेदांत सूत्र का हमारे साथ बैठकर अध्ययन करने के बजाय आप पागलों जैसे नाचते हो, गाते हो, ये हरि नाम कीर्तन करते हो, ये धंधा छोड़ो। तो mahaprabhu ने कहा कि मेरे गुरु ने जब मुझे देखा तो क्या कहा, तुम मूर्ख हो। मूर्ख मतलब कम बुद्धि के हो, तुम्हारे में केवल एक ही योग्यता है, क्या? हरि नाम के उच्चारण के। तो कहने का तात्पर्य यह था, ये नहीं कि आप केवल शास्त्रों के अध्ययन से भगवत प्राप्ति कर सकते हो। जैसे कि ब्रह्मा जी कहते हैं भगवान के अनेक गुणों का, लक्षणों का वर्णन करते हुए, वेदेशु दुर्लभम अदुर्लभम आत्मभक्तो, कि अगर आप केवल वैदिक साहित्य के अध्ययन द्वारा परम भगवान को समझने का प्रयास करोगे तो दुर्लभम, दुर्लभम का मतलब कठिन। पर अगर तुम आत्मभक्त हो, मतलब मेरा भक्त बन जाओगे, तो वही कार्य जो दुर्लभम है वो क्या बन जाएगा? अदुर्लभम, वो सरल बन जाएगा। तो जब प्रकाशानंद सरस्वती उनके साथियों ने पूछा mahaprabhu जी से कि आप इतने बड़े विद्वान हो, आपकी तो महिमा कोने कोने में भारत के फैली हुई है, आप क्या ये हरिनाम पागलों जैसे कर रहे हो? उन्होंने कहा कि मेरे गुरु ने देखा कि मेरे में और कोई योग्यता नहीं है। उन्होंने कहा तुम तो मूर्ख हो, तुम वेदांत सूत्र पढ़ने के योग्य नहीं हो, तुम क्या करो, यह हरिनाम करो। क्यों? ये हरिनाम है वैदिक शास्त्रों का सार। वैदिक शास्त्रों का सार कहाँ है? ये हरिनाम है। वैदिक शास्त्रों का सार क्या है? सर्वधर्मा परित्यज मामेकं शरणं व्रज हम त्वं सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। ये है सारा वैदिक शास्त्रों का सार कि तुम तन मन धन से क्या मेरे शरणागत हो जाओ। और वैदिक शास्त्रों का, और ये संभव कैसे होगा? भगवान के नामों का उच्चारण, उनकी शिक्षा का पालन करके। तो Chaitanya Mahaprabhu जी ने इस आदि लीला में स्थापित किया है कि हरि नाम के उच्चारण से ही भगवत प्राप्ति इस कलयुग में संभव है। और इसलिए कहा गया है हरि नाम हरि नाम हरि नाम एव केवलम कलौ नस्तेव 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 गति न था। और mahaprabhu जी ने आगे कहा कि हरि नाम के उच्चारण से आप भौतिक जन्म मृत्यु के बंधन से छुटकारा प्राप्त कर सकते हो, और हरि नाम के उच्चारण से आप भगवान के दिव्य चरण कमलों का दर्शन भी प्राप्त कर सकते हो। जैसे Chaitanya Mahaprabhu जी ने कहा चेतो दर्पण मार्जनम। तो इस प्रकार प्रकाशानंद सरस्वती और mahaprabhu की चर्चा हुई। और mahaprabhu ने यह भी कहा खली काले नामा रूपा कृष्ण का। कलयुग में भगवान अवतारित होते हैं किस माध्यम से? उनके दिव्य नामों के रूप में। और कलयुग में हरि नाम के उच्चारण के अलावा और कोई उपाय नहीं है। शास्त्र का निर्णय क्या है? भगवान के शरणागत होना। भगवान के शरणागत होने का साधन क्या है? यह हरि नाम का उच्चारण। जैसे एक प्रसिद्ध भजन है जो आप सब गाते हो, बाजा हुड़े माना श्री नंद नंदना। तो इसमें गोविंद दास जी कहते हैं, वो तुलना करते हैं, कहते हैं कि जिस प्रकार जल पत्ते से किसी समय भी नीचे गिर सकता है, उसी समय मनुष्य जीवन किसी समय भी समाप्त हो सकता है। तो क्या है उपाय? बाजा हरि पादा नीति रे। किसी प्रकार से हरि के चरण कमलों की शरण स्वीकार करनी चाहिए। तो हरि के चरण कमलों की शरण स्वीकार करने का माध्यम क्या है?
श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम। श्रवणम कीर्तनम का अर्थ है सुनना और सुनाना। तो इस प्रकार Chaitanya Mahaprabhu ji ने हरे कृष्ण महामंत्र की महिमा का गुणगान किया और आगे कहा, हरे नाम हरे नाम हरे नाम एव केवलम कलो न सेव न सेव न सेव एव गति अन्यथा। इस प्रसिद्ध श्लोक में ये स्थापित किया जा रहा है क्या कि इस कलयुग में भगवत प्राप्ति के लिए क्या है एक ही साधन, वो है हरि नाम को उच्चारण। और इस प्रकार महाप्रभु जी ने हरि नाम की महिमा की चर्चा की और अंत में सारे मायावादी बन गए वैष्णवा और फिर सब के सब महाप्रभु जी के साथ वाराणसी की गलियों में गए हरि नाम हुए। जब दक्षिण भारत की यात्रा कर रहे थे तो एक समय फिलोसफिकल डिबेट में उन्होंने एक बुद्धिस्ट को हराया था। तो जो ये बुद्धिस्ट गुरु थे उनके शिष्यों के हृदय में क्रोध था। उन्होंने सोचा कि उन्होंने योजना बनाई इसका बदला लेने के लिए। तो अगले दिन वो आए, कहने लगे कि हम आपके लिए महाप्रसाद लाए हैं, अब ये महाप्रसाद को स्वीकार कीजिए। असल में वो सड़ा हुआ खाना था जो उन्होंने एक पीतल की थाली में देकर अर्पण करने गए महाप्रभु जी को, इस विचार से कि उनकी बेइज्जती करें। तो जैसे ही वो पीतल की थाली अर्पण कर रहे थे, एक बाज ऊपर से आई जिसने वो सड़ा हुआ खाना तो उठा लिया, खा लिया और पीतल की थाली को फेंका और गिरी कहाँ? गुरु के सिर पर। जब वो पीतल की थाली गिरी गुरु जी के सिर पर तो गुरु जी बेहोश हो गए, बूढ़े थे। तो जो शिष्य थे उनके हृदय में दुख हुआ, पछतावा हुआ, ये सोचने लगे कि हमारे अपराधों का ये परिणाम है। तो सब गए Chaitanya Mahaprabhu जी के पास माफी मांगने के लिए। उन्होंने ये स्वीकार किया कि दोषी विचार के कारण वो हैं, पर कहा कि किसी प्रकार से हमारे गुरु जी को जीवित कर दो, बेहोश पड़े। महाप्रभु ने कहा जाकर उनके कानों में क्या यह हरि नाम सुनाओ। तो महाप्रभु जी पति अवतारित हुए किस लिए? पतितों का उद्धार करने के लिए। और महाप्रभु जी ने इस विषय पर बल दिया क्या कि हमें हरि नाम का उच्चारण करना चाहिए। कृतय ध्यायत विष्णु त्रेतयो यजतो मुखे द्वापरे प्रचारायाम कलो तधारी कीर्तनात्। तो ये श्लोक भागवतम का है जिसमें कहा गया है कि सतयुग में भगवत प्राप्ति का साधन था भगवान का चिंतन, द्वापर युग में भगवत प्राप्ति का साधन था क्या? यज्ञ। और द्वापर युग में यज्ञ का साधन था भगवान के आचार्य विग्रह की उपासना। और कलयुग में वही लाभ प्राप्त हो सकता है कैसे? ये हरि नाम के उच्चारण के द्वारा। तो कृष्णदास कविराज जी कहते हैं कि Chaitanya Mahaprabhu ji की कृपा से कठिन कार्य भी सरल बन जाता है। उनकी कृपा के बिना सरल कार्य भी कठिन हो जाता है। और कृष्णदास कविराज जी कहते हैं कि उनकी कृपा से गूंगा व्यक्ति बोल सकता है, बहरा व्यक्ति सुन सकता है, अंधा व्यक्ति और लंगड़ा व्यक्ति चल नहीं, पहाड़ों के पार जा सकता है। वो ज़्यादा कठिन है। <laughs> तो हमें Chaitanya Mahaprabhu ji की शिक्षा का भी अध्ययन करना चाहिए, जो कि चैतन्य चरितामृत में प्राप्त होती है। तो इस प्रकार Chaitanya Mahaprabhu ji ने पूरे भारत में जहाँ भी यात्रा की, सबको आकर्षित किया कृष्ण भक्ति के प्रति। तो एक समय जब Chaitanya Mahaprabhu ji दक्षिण भारत की यात्रा कर रहे थे, तो एक भक्त था जिनका नाम था वासुदेव विप्र। इस भक्त को कोढ़ की बीमारी थी, इतनी गहरी बीमारी, उनके शरीर से सदा पस निकलते रहती थी और वो पस के साथ इतनी बदबू आती थी कि कोई उनके सामने आता भी नहीं था। अगर वो सड़क के बाएं तरफ में चल रहे हैं तो सब दाएं तरफ चले जाते थे, इतनी बदबू आती थी। तो Chaitanya Mahaprabhu ji ने एक समय उस कुर्मा को, उस वासुदेव विप्र को गले, इस प्रकार हम सदा क्या रहेंगे, हम बीमारी भी समाप्त हो गई और वो बदसूरत शरीर तुरंत ही खूबसूरत बन गया। और फिर पर वासुदेव विप्र ने कहा, पहले तो मैं इतना बदसूरत था कि मेरे पास कोई आता भी नहीं था, सब मेरे से दूर भागते थे, पर अभी आपकी कृपा से मैं एक नौजवान खूबसूरत युवक बन गया हूँ। अब मेरे मन में घमंड नहीं आ जाए। अक्सर धन हो तो आप घमंडी बन जाते हो, या खूबसूरत हो या भौतिक ज्ञान हो, तो इन सुविधाओं के प्रभाव से व्यक्ति घमंडित बन सकता है। तभी इतना खूबसूरत बन गया था कि उनके मन में भय था कि मैं कहीं घमंडी नहीं बन जाऊं। तो उन्होंने mahaprabhu से पूछा, अभी मुझे ये शिक्षा दो कि मैं सदा हम्बल कैसे रहूं, निम्रत भाव से कैसे सेवा करूं। mahaprabhu ने कहा Always chant Hare Krishna and preach the glories of Hare Krishna. हमेशा हरि नाम का उच्चारण करो और हरि नाम की महिमा का प्रचार करो। इस प्रकार तुम सदा निम्रत विचार से सेवा करते रहोगे। तो प्रभुपाद जी इसके तात्पर्य में कहते हैं, तो ये है Chaitanya Mahaprabhu ji का संदेश और आदेश सबके लिए। तो आप सब mahaprabhu जी की लीलाओं के विषय में पढ़िएगा और ये चैतन्य चरितामृत का अनुवाद विश्व की लगभग हर प्रसिद्ध भाषा में हो गया। चीन भाषा में भी अभी प्राप्त कर सकते हो, पर आप हिंदी, गुजराती और भारत की भी कई भाषा में इसका अनुवाद हो गया है। तो इसे पढ़िए। मेरे ख्याल से हर सोमवार को यहाँ चैतन्य चरितामृत की क्लास होती है और इसका लाभ उठाइए। हरे कृष्णा।